दोस्तों, आज मैं आपको एक किलोवाट सोलर पावर प्लांट के बारे में पूरा जानकारी दूंगा। तो दोस्तों, वीडियो थोड़ा बड़ा है लेकिन काम का है, इसलिए लास्ट तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको पांच पॉइंट बताता हूं जो आपके मन में होते हैं। पॉइंट नंबर फर्स्ट, एक किलोवाट सोलर पावर प्लांट में कितने बैटरी लगेगा, कितने पैनल लगेगा और कौन सा इन्वर्टर लगेगा। पॉइंट नंबर दो, क्या आप इस सोलर पैनल को खुद से भी लगा सकते हैं? और पॉइंट नंबर थ्री, इस सोलर पावर प्लांट से क्या क्या चलेगा और कितने घंटे चलेगा। पॉइंट नंबर फोर, इसमें कितना खर्च आएगा। पॉइंट नंबर फाइव, एक किलोवाट सोलर पावर प्लांट लगवाने के बाद क्या बाहर की बिजली की जरूरत पड़ेगी? तो दोस्तों, आज जितने भी डाउट्स है वो मैं क्लियर कर दूंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आकाश और आप देख रहे हैं Techto Jhakaas. तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यह है एक किलोवाट का विक्रम कंपनी का सोलर पैनल, जिसमें 335 वाट के तीन पैनल लगा हुआ है। और दोस्तों, इसमें जीआई स्ट्रक्चर लगा हुआ है और छत में होल करके फास्टनर के द्वारा खड़ा किया जाता है। उसके बाद उसके ऊपर ब्लॉक बना दिया जाता है। और दोस्तों, बात करें यदि सोलर पैनल के वायरिंग को, तो दोस्तों तीनों सोलर पैनल को three in one out M C four connector के द्वारा पैरेलल में जोड़ दिया जाता है और उसके बाद दो आउटपुट वायर इन्वर्टर के पास चला जाता है, जिसमें से एक पॉजिटिव होता है और एक निगेटिव होता है। दोस्तों, ये है जैक्सन कंपनी का डेढ़ सौ एम्पियर के दो पीस बैटरी और इन दोनों बैटरी को सीरीज में जोड़ करके 24 वोल्ट बना दिया जाता है, क्योंकि हमारा इन्वर्टर जो है 24 वोल्ट पे काम करता है। और दोस्तों, सिंगल बैटरी वाला भी इन्वर्टर आता है। और दोस्तों, ये है जैक्सन कंपनी का 2200 वीए का इन्वर्टर, जिस पर हम डेढ़ किलो वाट का लोड दे सकते हैं। और दोस्तों, इस पर 1200 वाट तक सोलर पैनल लगा सकते हैं। दोस्तों, इसमें ये दोनों है बैटरी का वायर और ये दोनों है सोलर का वायर और ये है एसी आउटपुट और ये है मेंस वायर। दोस्तों, इस इन्वर्टर का सारा कनेक्शन हो चुका है। अब हम लाल बटन पर क्लिक करके इन्वर्टर को ऑन करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर के डब्ल्यू एच लिखा है, यहाँ पर यूनिट दिखाएगा और ये तेरह एम्पियर से हमारी बैटरी चार्ज हो रही है। और यहाँ पर लोड कुछ भी नहीं है, इसलिए जीरो एम्पियर दिखा रहा है। और ये डेट टाइम दिखा रहा है, मतलब टाइम दिखा रहा है। और अट्ठाईस पॉइंट टू वोल्ट से हमारी बैटरी चार्ज हो रही है।
दोस्तों, इस सोलर पावर प्लांट को आप इंस्टॉल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन दोस्तों, क्या होता है कि टूल्स की रिक्वायरमेंट होती है, इसमें बहुत ज़्यादा टूल्स की आवश्यकता होती है। इसलिए दोस्तों, मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप इंस्टॉलर से ही इंस्टॉल करवाएं, क्योंकि जो भी प्रॉब्लम होगा बाद में यदि आप उसको कॉल करते हैं तो वो आके आपको ठीक कर देता है। और दोस्तों, इस इन्वर्टर से आप छः एलईडी बल्ब, तीन फैन और एक Led tv और फ्रिज भी चला सकते हैं। लेकिन दोस्तों, फ्रिज फाइव स्टार होना चाहिए। और दोस्तों, मान लीजिए यदि धूप नहीं निकलता है तो उस केस में आप फैन और एलईडी बल्ब को 20 घंटे तक लगातार जला सकते हैं और 5 से 6 घंटे टीवी भी चला सकते हैं। और दोस्तों, जो मैं आपको बातें बता रहा हूँ ये कोई फेक या फ्रॉड नहीं है, ऑलरेडी यही सिस्टम मेरे घर पे लगा हुआ है।
दोस्तों यही प्राइस मेरे में लगा हुआ है, लेकिन दोस्तों आपके एरिया में थोड़ा अधिक भी हो सकता है या कम भी हो सकता है। तो दोस्तों जब से ये सोलर पावर प्लांट मेरे घर पे लगा हुआ है अब तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया। और दोस्तों मेरे यहाँ मीटर वाला लाइट भी कटवा दिया गया है, वो लाइट मेरे यहाँ नहीं आती। लेकिन दोस्तों यदि आपको थोड़ा प्रॉब्लम होगा भी तो वो बारिश के सीजन में ही होगा, क्योंकि ये पूरा सिस्टम धूप से चलता है और जब धूप ही नहीं होगा तो ये चलेगा कैसे। तो दोस्तों फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।